हेलो दोस्तों, मैं आज आपके सामने फिर से एक नई कहानी के साथ आया हूँ, जिसका टाइटल है Sant ka Nyay. तो आइए कहानी सुनते हैं। तो इस कहानी की शुरुआत होती है दो माँ से। मतलब दो माँ एक बच्चे को लेकर लड़ रही रहती हैं कि ये बच्चा मेरा है, ये बच्चा मेरा है। तो अब वहाँ पर एक साधु आते और उनको सभी मानते थे क्योंकि वो मतलब न्याय करते थे, बहुत मतलब सबको अच्छा लगे ऐसा न्याय करते थे और सब उसका, सब उनका सम्मान करते थे। तो वो दोनों गए उनके पास कि साधु जी ये बच्चा मेरा है, साधु जी ये बच्चा मेरा है। दोनों बोलने लगे कि ये बच्चा मेरा है। तो फिर साधु जी ने कहा कि क्यों ना हम इस बच्चे को आधा काट कर एक माँ को आधा दे दें और एक माँ को आधा। तो एक तो राज़ी हो जाती कि ठीक है, और दूसरी रोकर बोलती कि नहीं तुम ही रख लो इस बच्चे को। तो साधु जी बोलते कि अब मुझे पता चल गया है कि कौन इस बच्चे की असली माँ है, और जो रो रही थी ये बोलकर कि तुम ही रख लो, वो उस रोने वाली औरत को उन्होंने वो बच्चा दे दिया और वही उसकी असली माँ थी। और फिर उस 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 औरत को सज़ा दी कि तुमने इस बच्चे को अपना बच्चा क्यों कहा, मतलब इस बात के लिए उसको सज़ा दी कि तुमने झूठ बोला। तो इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। सो I hope आपको मेरी ये स्टोरी पसंद आई होगी। तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE करना ना भूलें।